हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? तो आशा करते हैं कि जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, दैट इज़ adverb के पार्ट वन में जैसा कि हमने आपको बताया था कि आपकी एसएससी बोर्ड ने आपके SSC CGL का जो एग्ज़ाम का डेट था उसको अनाउंस कर दिया है। इसको जानने के बाद आप अपने स्टडी, अपने पढ़ाई की तरफ ज़्यादा फोकस, ज़्यादा कंसंट्रेटेड हो चुके होंगे और अब आप पहले की तुलना में अपने एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई को ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे, पढ़ाई पे ज़्यादा समय आप दे पा रहे होंगे और आप अपने पढ़ाई के रफ्तार को ज़रूर से बढ़ाए होंगे। ठीक है, तो अब इसके आगे आज हमारा ये adverb का सेकंड पार्ट है। adverb के सेकंड पार्ट को पढ़ने के पहले हम आपको बताते चले कि adverb का जो फर्स्ट पार्ट था उसमें हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा। तो adverb के पार्ट वन में हमने आपको adverb के टाइप्स को समझाया था। फिर उसके बाद adverb का यूज़ कहाँ-कहाँ होता है, adverb का प्लेस कहाँ-कहाँ होता है, किस कंडीशन में adverb को हम लोग कहाँ रखते हैं, ये हमने आपको बताया था कि यदि is M R was were हो तो कहाँ रखेंगे, केवल मेन वर्ब हो तो कहाँ रखेंगे, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों हो तो कहाँ रखेंगे, दो हेल्पिंग वर्ब हो या एक, अ, दो ऑक्सिलरी वर्ब हो और एक मेन वर्ब हो तो कहाँ रखेंगे। इस तरीके की बातों को हम लोगों ने सीखा था। फिर हमने आपको बताया था कि टू के साथ टू का यूज़ कब करते हैं, टी डबल ओ टू के साथ टू का यूज़ कब करते हैं, सो के साथ दैट का यूज़ कब करते हैं। फिर हमने आपको बताया था कि वो कौन सा कंडीशन है जिसमें सेंटेंस के लास्ट में आइदर या नाइदर को रखा जाता है। फिर उसके आगे हमने आपको बताया था कि वो कौन सा क्राइटेरिया है जब हम लोग नॉट के साथ सेंटेंस के लास्ट में ऑल्सो का यूज़ करते हैं, एज वेल का यूज़ करते हैं या टी डबल ओ टू का यूज़ करते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। इसके अलावा हमने आपको और कुछ बताया था। जनरली सामान्य तौर पे डेफिनेशन के अकॉर्डिंग वर्ब को क्वालिफाई करने का काम किसका होता है, adverb का होता है। लेकिन कुछ ऐसे वर्ब होते हैं, कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके बाद adverb का यूज़ नहीं किया जाता बल्कि उनके बाद एडजेक्टिव का यूज किया जाता है। इन सारे इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस किया था। और पिछले क्लास के लास्ट में हमने आपको ये भी बताया था कि adverb का जो सेकंड पार्ट है वो फर्स्ट पार्ट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज के क्लास में हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन तो डिस्कस करेंगे ही करेंगे, जिन रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था उनको हम लोग डिस्कस करेंगे ही करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से। ठीक है, और उसके अलावा आज का जो सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन है वो है आपका इन्वर्जन। तो इन्वर्जन क्या होता है इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। और इन्वर्जन पर जब भी कभी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैक्सिमम चांसेस में हम में से ज़्यादातर लोग उसमें एरर करते ही हैं। अर्थात यदि परसेंटेज के तौर पे बात करें, एज, एज फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि 100 लोग इन्वर्जन के क्वेश्चन को देखते हैं तो उसमें से 90 टू 95 बच्चे एरर करते ही करते हैं। तो ऐसे इस इंपॉर्टेंट सेक्शन को हम लोग डील करेंगे और ये सबसे आसान सा सेक्शन है adverb का। ठीक है, बात समझ में आई? तो इसको भी हम लोग डील करेंगे। आइए आज के क्लास की शुरुआत हम लोग सबसे पहले करते हैं लास्ट क्लास में जहाँ तक हम लोग पढ़े थे इसके आगे से। तो क्लास को आगे बढ़ाने से पहले हम आपको बताते चले कि हम लोगों का ये जो वीडियो है ये 3 टाइम स्लॉट में जा रहा है। पहला 12 बजे, दूसरा 2:30 बजे और तीसरा 5 बजे। ठीक है, इंग्लिश का वीडियो पहले आपको मिलता था वीक में सिर्फ 2 दिन, अब आपको every day from Monday to Friday लगातार 5 दिन आपको वीडियो मिल रहा है। आप में से बहुत सारे बच्चों का डाउट था, सर वोकैब का सेशन कब होगा? वोकैब का सेशन भी बहुत जल्द आने वाला है। ठीक है, तो वोकैब का सेशन भी बहुत जल्द चलेगा इस पर, लेकिन आपके एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए हम लोगों का जो टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप जिसमें बच्चे ढेर सारे जुड़े हुए हैं, जहां जुड़ के आप अपने क्वेश्चन को पूछते हैं, आप अपने डाउट को क्लियर करते हैं, चाहे किसी भी प्रकार का आपका डाउट हो, किसी भी सब्जेक्ट का आपका डाउट हो, ठीक है, जो आपके SSC में पूछे जाते हैं, उसके बाहर की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। उसमें आज से ही नहीं बल्कि आज के पहले से 10 मार्च से उसमें शाम में 7 बजे टेलीग्राम ग्रुप में डेली वोकैब का क्विज हम लोग चला रहे हैं। ठीक है, जिसमें सिनोनिम्स रहेंगे, एंटोनिम्स रहेंगे, ओ डब्ल्यू एस रहेंगे, ईडियम्स एंड फ्रेजेस रहेंगे और आपके मिस स्पेल के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक है, ठीक उसी पैटर्न पे रहेंगे, उतने ही रहेंगे जितने आपके टीयर 1 में आते हैं। ठीक है, ये अभी कंटिन्यू चलेगा और आगे चल के हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि आगे चल के हम लोग प्रयास करेंगे कि इसको 2 टाइम स्लॉट में चलाएं। ठीक है, ताकि आप में से ज़्यादातर बच्चों का वोकैब ठीक कराया जा सके और वोकैब को ठीक करने का the best way भी यही। ठीक है, बात समझ में आई SSC exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो चलिए आज के वीडियो को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने के पहले दोस्तों हम आपको बताते चलें कि मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel Competition Community पे आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और अब तक आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि हमारे सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है, तो वीडियो को देखना बिल्कुल भी न भूलें। चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चन की। ये वही क्वेश्चन है जिसको हम लोगों ने लास्ट क्लास में लास्ट में डील किया था। तो आज के क्लास में हम लोग यहाँ से आगे चलना शुरू करते हैं। और अब देखिए यहाँ पे जैसा कि हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, उस रूल को, उस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए आज के ढेर सारे क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो आइए फटाफट इनके हम लोग शुरुआत करते हैं। यहाँ पे देखते हैं She was so tired to, अब देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, टू लगा हुआ है, टू लगा हुआ है। यदि यहाँ दैट होता तो हम सो को रखते, यहाँ टू लगा हुआ है तो हम यहाँ पे टी डबल ओ टू का यूज़ करेंगे। तो इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हमारा आंसर कौन सा बनेगा, तो हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए, while there is still a debate about why depression, anxiety and suicide have, uh, skyrocketed among people today, ubiquitous smartphone use plays, plays surely. अब ये देखिए प्लेज क्या है, ये हमारा मेन वर्ब। देखिए स्मार्टफोन यूज ये एक सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है मतलब ये पूरा कंपाउंड सब्जेक्ट हो गया। ये स्मार्टफोन यूज या यूबिक्यूटस स्मार्टफोन यूज ये पूरा मिलके नाउन का काम कर रहा है, कंपाउंड नाउन, ठीक है। अब ये देखिए ये प्ले क्या है, ये हमारा मेन वर्ब है। ये श्योरली क्या है, ये है adverb, ठीक है। श्योर होता है एडजेक्टिव, श्योर में एल वाई लगा दिए, ये बन गया adverb. अब देखिए हमने आपको क्या बताया था, सेंटेंस में एक ही मेन वर्ब हो तो adverb का यूज कहाँ करते हैं, मेन वर्ब के पहले करते हैं, अर्थात हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, श्योरली प्लीज। आ जाइए ऑप्शन को हम लोग चेक करें और उस ऑप्शन को हम लोग सिलेक्ट करेंगे जिसमें श्योरली प्लीज लिखा होगा। देखिए एक ही जगह है पे श्योरली प्लीज लिखा हुआ है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। I liked the violin but found it rather expensive. अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों को सीखने की ज़रूरत है। देखिए कुछ कंफ्यूजन है जिसको हम लोगों के माइंड में बचपन से डाल दिया गया। क्या कंफ्यूजन है भाई, वो जरा सा हम आपको समझाते चले, उसको थोड़ा सा समझ-, समझाने का हम आपके सामने यहाँ पे प्रयास करते हैं। देखिए क्या था कंफ्यूजन, कंफ्यूजन है कि एक वर्ड होता है फेयरली, एक वर्ड होता है रैदर, और इसी टाइप का एक और वर्ड आपको दिखाई देता है क्वाइट, ठीक है। अब इन तीनों में क्या डिफरेंस है, तो इसके बारे में हम लोग को बताया गया कि फेयर या फेयरली का यूज़ हम लोग करते हैं, फेयर या फेयरली का यूज़ हम लोग करते हैं पॉजिटिव सेंस में, ठीक है। रैदर का यूज़ हम लोग करते हैं नेगेटिव सेंस में। तो क्वाइट का यूज़ कब करते हैं, क्वेश्चन मार्क। बात समझ में आ रही है, क्वाइट का यूज़ कब करते हैं, ये क्वेश्चन मार्क हो गया, पता ही नहीं कब इसका यूज़ करेंगे। अब आइए इनको हम लोग ठीक से समझना शुरू करते हैं, इनको ठीक से हैं, हम लोग समझना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो काम है उसको हम लोग कर लें, क्या क्या अभी सीखना है, तो फेयरली, फिर रैदर और फिर क्वाइट। चलिए इन तीनों को अभी हम लोग सीखना शुरू करते हैं। देखिए फेयरली का मतलब होता है, फेयरली का मीनिंग होता है ठीक ठाक, उससे बड़ा हो सकता था, उससे ज़्यादा हो सकता था, उससे ज़्यादा अच्छा हो सकता था, ठीक है, लेकिन उतने से काम चल जाएगा, चला लिया जाए। जैसे तो हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, My room is, my room is fairly big, my room is fairly big, but, but I would like, but I would like a bigger one. ठीक है, एक और एग्जाम्पल लिखते हैं ताकि हम लोगों का जो कंफ्यूजन है वो दूर हो सके। My room is, my room is quite, my room is quite big, my room is quite big. I can, I can adjust, I can adjust here. अब इन दोनों ही सेंटेंस को आप जरा ध्यान से देखिए और इसमें हम लोग सीखने समझने का प्रयास करें। यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, देखिए दोनों में बातें करीब करीब एक ही की गई है, दोनों में कॉमन फैक्टर है बिग, ये बिग क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। और इसके पहले यहाँ देखिए लगा हुआ है क्वाइट, यहाँ क्या लगा हुआ है, फेयरली लगा हुआ है। अब देखिए इसमें इसका सेंस क्या है, my room is fairly big, मेरा रूम जो है ठीक ठाक बड़ा है, ठीक है, लेकिन हम इससे बड़ा वाला पसंद करते हैं, मतलब मेरा रूम जो है ये बड़ा हो सकता था लेकिन ज़्यादा बड़ा नहीं है, जितना बड़ा हमको चाहिए था या जितना बड़ा हम पसंद करते हैं उतना बड़ा नहीं है, ठीक ठाक है, काम चल जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए my room is quite big, यहाँ क्वाइट का मतलब होता है ठीक ठाक, रेदर का मतलब कि उससे बड़ा हो सकता था, ठीक है, उससे बेहतर हो सकता था, ठीक है। यहाँ देखिए quite big, I can adjust here, मतलब मेरा रूम उतना बड़ा है जितने मेरा गुजारा हो जाएगा, जितने मेरा काम चल जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये दरअसल डिफरेंस है किसमें, इसमें, ठीक है, किसमें, फेयरली और क्वाइट में। अभी रेदर पे हम नहीं आए हैं। क्वाइट का यूज एक और जगह होता है, क्वाइट का यूज एक और जगह होता है, कहाँ पे होता है भाई, तो क्वाइट का यूज हम लोग एक और जगह करते हैं सुपरलेटिव डिग्री के साथ। अब सुपरलेटिव डिग्री के साथ इसका कैसे यूज होता है, आइए इसको भी हम लोग देखें। जैसे he is, he is quite, quite the best, quite the best player, best player among, among us, ठीक है। अब ये देखिए ये बेस्ट क्या है, तो ये है सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री के पहले क्या लिखा हुआ है, क्वाइट लिखा हुआ है। तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्ट-, अ, सॉरी, को-, सुपरलेटिव डिग्री के पहले देखिए आर्टिकल द का यूज होता है, आर्टिकल द लगा हुआ, उसके पहले क्या लग गया, क्वाइट लग गया, ठीक है। अब हम लोग सीखेंगे, अब हम लोग किसके बारे में सीखेंगे, तो अब हम लोग सीखेंगे रैदर के बारे में। रैदर क्या होता है, रैदर क्या होता है, रैदर का यूज किस सेंस में होता है, तो हम आपको बताते चलें कि रैदर का प्रयोग हम लोग करते हैं, रैदर का प्रयोग हम लोग करते हैं क्वाइट और फेयरली से बेहतर होने के सेंस में, ठीक है। क्वाइट जो है, अ, फेयरली से थोड़ा बेहतर माना जाता है, ठीक है, और फेयरली और क्वाइट इन दोनों से भी बेहतर माना जाता है रैदर को। रैदर फेयरली और क्वाइट इन दोनों से ज़्यादा स्ट्रांग होता है। इसका मतलब होता है, रैदर का मतलब होता है उम्मीद से अधिक। रैदर का मीनिंग क्या होता है, उम्मीद से अधिक, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल की हम लोग बात करते हैं कि एग्जाम्पल हमारा क्या है भाई, तो आइए एक साधारण सा एग्जाम्पल लेते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल लेते हैं the tea, the tea is, the tea is rather hot, the tea is rather hot. अब देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हॉट मतलब गर्म तो है, लेकिन जितना चाहिए था उससे ज़्यादा, जितना होना चाहिए था उससे ज़्यादा, ठीक है। जैसे अभी जो रूम वाला एग्जाम्पल ले रहे थे हम लोग, उसी का एग्जाम्पल ले लें। उस एग्जाम्पल को हम यदि रिपीट करना चाहें तो हम कह सकते हैं my room is rather, rather, rather big, मतलब जितना बड़ा होना चाहिए था उससे भी ज़्यादा बड़ा, उससे कहीं ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक आदमी के रहने के लिए सिंगल रूम बहुत होता है, और भी ज़्यादा हो तो वन बी एच के होगा, ठीक है। लेकिन मान लीजिए कि कोई इंसान अकेले रहता हो, मान लीजिए मेरी ही एग्जाम्पल ले लीजिए कि मैं अकेले रहता हूँ और हम अपने रहने के लिए हमें जो मकान मिला हो, या तो हम जिसमें रहते हो वो, या किसी प्रकार से हो, किराए का हो, या किसी ने मुझे गिफ्ट कर दिया हो, अपना ही मकान हो, मान लीजिए कि वो फाइव बी एच के है, फोर बी एच के है, ठीक है। तो फोर बी एच के है और फोर बी एच के में रहने वाला इंसान कितना है, एक है, ठीक है। तो आपको नहीं लगेगा कि ये जैसा होना चाहिए था, जितना होना चाहिए था उससे कहीं ज़्यादा है, ठीक है। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग रैदर का यूज़ करते हैं। बात समझ में आई? और इसी को एक्सप्लेन करते हुए हम लोगों को बचपन से ये सिखाया गया, बताया गया कि रैदर का यूज़ करते हैं हम लोग नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल, जैसे मान लीजिए आप किसी, अ, फीमेल को देखते हैं, लड़की को देखें, महिला को देखें, आप कह सकते हैं she is, she is rather, rather beautiful, she is rather beautiful, I am, I am surprised, I am surprised, ठीक है। मतलब जितना सुंदर उसको होना चाहिए था या आप उसको उससे जितना आशा किए थे कि वो ऐसे सुंदर होगी, वो उससे भी ज़्यादा सुंदर है, ठीक है। जैसे आप गाना सुने थे, चाँद से महबूबा हो मेरी, कब ऐसा मैंने सोचा था। मान लीजिए जितना आपने सोचा था उससे ज़्यादा अच्छी आपको मिल गई, ठीक है। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं रैदर, ठीक है। बात समझ में आई। रैदर का यूज़ नाउन के साथ भी होता है, लेकिन यदि रैदर का यूज़ नाउन के साथ आपको करना हो तो उस नाउन के साथ कर सकते हैं जिस नाउन के पहले आर्टिकल ए एन का यूज़ किया गया हो, ठीक है। जैसे उसका भी आइए एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल उसका भी हम लोग देखते चलें। जैसे she is, she is rather a girl, she is rather a girl, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, going, going to watch, watch, going to watch Pushpa the Rise, Pushpa the Rise, Pushpa the Rise is, is rather a good idea, is rather a good idea, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये आइडिया क्या है, तो आइडिया नाउन है। अब नाउन के साथ हमें यूज करना था तो हम तभी यूज कर सकते हैं जब इसके पहले कोई आर्टिकल लगा हुआ हो, आर्टिकल ए एन लगा हुआ हो, तो इसके साथ हम लोग रैदर का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टोरी था हमारा किसका, फेयरली का, क्वाइट का और रैदर का, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग फिर से क्वेश्चन की तरफ। अब आइए यहाँ से हम लोग फिर से इस क्वेश्चन को देखना शुरू करते हैं। I liked the violin but found it rather expensive, मतलब जितना महँगा होना चाहिए था खरीदने के लिए उससे कहीं ज़्यादा महँगा है, ठीक है। तो चलिए अब इस क्वेश्चन में जरा ध्यान दीजिए हम लोग क्या कर सकते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए, आगे आपको क्या दिखाई दे रहा है, टू दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आपको बताना क्या है, select the most appropriate option to substitute the underline bold segment in the given sentence. मतलब आपको जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है उसको, या जितना बोल्ड किया हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, उसको आपको रिप्लेस करना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग देखें यहाँ पे हम लोग क्या यूज कर सकते हैं। फाउंड इट सो एक्सपेंसिव, देखिए सो के साथ टू लगेगा नहीं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, नो इम्प्रूवमेंट। फिर अगला देखिए, found it hardly expensive to buy, देखिए ये हार्डली लगा हुआ है, हार्डली का यहाँ पे कोई सेंस नहीं निकल रहा है। हार्डली एक्सपेंसिव मतलब महँगा है ही नहीं, जरा सा भी महँगा नहीं है। फाउंड इट समवेयर एक्सपेंसिव, यहाँ समवेयर की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चूँकि, अ, करीब करीब ठीक ठाक सेंस दे रहा है, जितना महँगा होना चाहिए था उससे ज़्यादा महँगा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसका आंसर करेंगे नो इम्प्रूवमेंट, हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चले, they can not hardly believe, देखिए यहाँ पे कैन नॉट भी आ गया, हार्डली भी आ गया, या तो कैन नॉट को रखे या तो हार्डली को रखे, ठीक है। तो हम लोग अब जरा आइए ऑप्शन में देखें क्या करना है हमें। तो हमें सिर्फ बताना है उस सेक्शन को जिसमें एरर है, मतलब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ये वाला कैन नॉट हार्डली वाला ये वाला सेक्शन हमारा आंसर बनेगा, आंसर बनेगा option number D, option number 4। Next इस क्वेश्चन में आइए देखते हैं, the old man climbed 7 floor, ठीक है, सेवन फ्लोर पे चढ़ गया। With hardly no effort at all, और ऐसा करने में उसको जरा सा भी मशक्कत नहीं लगा, उसको मेहनत नहीं करना पड़ा, ठीक है। तो देखिए हार्डली और नो ये दोनों एक साथ है, ये वाले सेक्शन में एरर होगा, आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, they made her as the chairperson of their bank, ठीक है। अब भाई देखिए एज की यहाँ पे कोई ज़रूरत ही नहीं है, they made her the chairperson of their bank ऐसा होना चाहिए था, ये एज क्या है, सुपरफ्लुअस है, तो ये एज वाला होगा हमारा answer option number B. Next, I learn to adapt quickly to new schools because we moved to new places quite frequent, quite frequent नहीं फ्रिक्वेंटली होगा, ठीक है, क्वाइट फ्रिक्वेंटली। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, क्वाइट फ्रिक्वेंटली, इस वाले सेक्शन में एरर है, क्वाइट फ्रिक्वेंट वाले सेक्शन में एरर है। चलते हैं अगले कुछ क्वेश्चन को हम लोग देखना शुरू करते हैं। इट वॉज ऑब्वियसली फॉर, देखिए ऑब्वियसली फॉर नहीं, it was obvious for everyone, यहाँ पे जरूरत है हमें एडजेक्टिव की, न कि adverb की। तो इसका एल वाई क्या करेंगे, एल वाई सिंपली रिमूव कर देंगे, हमारा आंसर बनेगा option number A. Next second question में चलते हैं, रमेश इज फार एरोगेंट। अब ये देखिए far arrogant to learn the error, मतलब इतना, यहाँ देखिए यहाँ क्या लगा हुआ, टू लगा हुआ है, तो हम लोग फार को किस में कन्वर्ट कर दे, टू में, टू के साथ टू हो जाएगा, मतलब वो इतना ज़्यादा एरोगेंट है कि वो सीख ही नहीं सकता है अपनी गलती को, ठीक है। आई कुड स्कैर्सली थिंक, अब देखिए स्कैर्सली देखिए हम लोग कंजक्शन में भी पढ़े थे, हार्डली स्कैर्सली नो सूनर और सेल्डम, इनके साथ क्या था, इन्वर्जन आता है, ठीक है, तो वर्ब आता था। अब देखिए कब आता था, जब वो सेंटेंस के बिगिनिंग में होता था, यदि ये मिडिल में आ जाए तो यहाँ पे वर्ब सब्जेक्ट के पहले नहीं लिखते हम लोग, ठीक है। चलिए इसको फिर से पढ़े, आई कुड स्कैर्सली थिंक, हम शायद ही सोच पाते हैं, व्हाट आई वॉज सेइंग और what was being said to me, तो शायद ही कभी हम सोच सकते हैं कि मैंने क्या कहा या मुझे क्या कहा गया या किसी ने मुझसे क्या कहा, ठीक है। तो इस सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं, आंसर बनेगा no error, option number D. Next अगले क्वेश्चन में चलें, you might as well read a novel instead of stare staring at the ceiling. अब देखिए यहाँ पे एज वेल का यूज किया गया, you might as well read, you might as well read a novel, आप एक नोवेल पढ़ सकते हैं, ठीक है, स्टेयरिंग एट द सीलिंग, ठीक है। तो यहाँ पे एज वेल की जगह कुछ और होना चाहिए था, क्या हो सकता है भाई, तो सिंपली हम लोग कर सकते हैं यू माइट रीड, या यहाँ पे आगे देखिए क्या लगा हुआ, कुछ नहीं लगा हुआ, ठीक है। यहाँ पे सिंपली हम लोग क्या करेंगे, एज वेल को हटा देंगे, एज वेल को हटा देंगे, ये माइट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब और ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, saving water and ensuring that our stocks of water are fair. अब ये देखिए फेयर डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड क्या है, वर्ब है, तो वर्ब को कौन क्वालिफाई करेगा, कौन क्वालिफाई करेगा, ये देखिए हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, तो यहाँ पे बीच में आ जाएगा adverb, यहाँ पे फेयर की जगह लिखेंगे फेयरली, ठीक है। नेक्स्ट अगला, the evolutionary history of penguins is well researched and represented a showcase of evolution.
बायोजियोग्राफी। तो बायोजियोग्राफी नहीं, यहाँ पे होगा बायोजियोग्राफिकली, होगा बायोजियोग्राफिकली, अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़े। The plane was too far away, too far away that it was just a dot. ठीक है, दैट इट वॉज, देखिए आगे क्या लगा हुआ है, दैट, तो यहाँ टू को हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे, सो में कन्वर्ट कर देंगे। सो फार अवे दैट, इतना ज़्यादा दूर था कि वो एक डॉट के रूप में दिखाई पड़ रहा था। Next, dresses, skirts and children's clothing are advertised at great reduced price. Great reduced price नहीं, ग्रेटली रिड्यूस्ड प्राइस। रिड्यूस क्या है, कम हुआ, ये वर्ब, ठीक है, तो वर्ब को कौन क्वालिफाई करेगा, आप यदि इसको एडजेक्टिव माने, ये प्राइस क्या है, नाउन है, तो इसके पहले ये आया तो ये क्या हो गया, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के पहले क्या आएगा, adverb आएगा। ठीक है, इस कारण भी यहाँ पे ग्रेट की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, ग्रेटली लिखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे, as we see it she appears to be unreasonable answers. अब ये आंसर्स क्या है भाई, तो देखिए ओ यू एस लगा हुआ है, ये एडजेक्टिव, एडजेक्टिव को कौन क्वालिफाई करेगा, adverb, तो यहाँ क्या करेंगे, इसमें एल वाई लगा देंगे, अनरीजनेबली। ठीक है, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। The principal forbade us not to use the entire central hall. ठीक है, प्रिंसिपल साहब जो थे उन्होंने हम लोगों को मना किया, क्या मना किया भाई, not to use the entire central hall. ठीक है, सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं है, आंसर बनेगा हमारा no error. Next, old habits die hardly, ये हम पहले ही आपको डिस्कस कर चुके हैं। ओल्ड हैबिट्स डाई हार्डली ये हम आपको पहले डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे हार्डली की जगह क्या होगा, हार्ड होगा। ठीक है, नेक्स्ट आइए, ये देखिए, ये भी आपके एलडीसी में पूछा गया क्वेश्चन है। Happy thoughts, happy thoughts release hormones that work out for well being and negative thoughts release hormones that make us. Negative thought जो है वो ऐसे हार्मोन को रिलीज करता है जिससे हम लोग क्या होते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। ठीक है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, एल। या तो हम लोग बीमार पड़ जाते हैं या हम लोगों का जो मेंटल थॉट होता है वो थोड़ा सा विकृत हो जाता है, खराब हो जाता है। The sky is quite overcast, जो आकाश था वो पूरा पूरी तरीके से बादल से भरा हुआ था। ठीक है, we dash we are dash to have rain today, हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि बारिश होगी। अब देखिए इस क्वेश्चन को बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है, आप सिंपली चेक कीजिए कि यहाँ पे क्या लगा हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है प्रेपोजिशन, तो हमें वो वर्ड यूज करना होगा जो प्रेपोजिशन टू को एक्सेप्ट करता हो। मोस्टली के साथ टू आता नहीं, प्रोबेबली के साथ टू आता नहीं, श्योरली के साथ टू आता नहीं, एक ही वर्ड है लाइक। तो लाइक हो या लाइकली हो उसके साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, उसके साथ हम, हाँ, हाँ, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं प्रेपोजिशन टू, तो सीधा लाइकली उठाइए और डाल दीजिए। नेक्स्ट है आइए, my grandmother died 5 years, ये तो आप बना ही सकते हैं ago. Next, in India Hindi is the most, Hindi सबसे ज़्यादा व्यापक रूप से बोली जाने वाली भाषा है। तो व्यापक से रिलेटेड आप देखिए प्रोफ्यूज, प्रोफ्यूज का मतलब होता है डीप, घना, रिचली अमीर, डीपली आपको पता ही है, एक ही आंसर है वाइडली। ठीक है, next, for a moment I was dash, Blinded by the cameras bright flash, मतलब जरा सोचिए कि हम लोगों के आंख पे कभी टॉर्च की लाइट जल जाती हो तो अचानक से क्या हो जाता है, हम लोगों को कुछ दिखाई नहीं पड़ता है। तो उस थोड़ी समय के लिए, उस थोड़े से समय के लिए हम लोग क्या हो जाते हैं, कंप्लीटली ब्लाइंड टाइप के हो जाते हैं। तो कंप्लीटली से रिलेटेड ढूंढिए, एक ही ऑप्शन है टोटली। नेक्स्ट आगे बढ़े यहाँ से हम लोग कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करते हैं। The payment of dues have been, जो पेमेंट था वो कैसा हो गया भाई, तो अनड्यूली डिलेड। देखिए अनड्यूली डिलेड ये एक कोलोकेशन है, इसके साथ यूज किया जाता है। क्रेजी समझते हैं, एक्साइटेड, ओवर एक्साइटेड, क्रेजी किया रे, अमेजिंगली, इनक्रेडिबली, इनक्रेडिबल मतलब अतुल्य, जैसे आपके टीवी पे कुछ समय पहले ऐड आता था, ठीक है, इनक्रेडिबल इंडिया, आमिर खान प्रचार करते थे, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखें, Keynesian economic theory differs dash from Marxian. तो केनेसियन इकोनॉमिक थ्योरी जो है मार्क्स के इकोनॉमिक थ्योरी से या मार्क्स का जो भी सिद्धांत है उससे अलग है, ठीक है। किस तरीके से अलग है भाई, वेरिएबली तो अलग है। मार्केटली, मार्केटली का मतलब होता है एक प्रकार से कह सकते हैं कि आ, मतलब बड़े लेवल पे, व्यापक रूप से बिल्कुल अलग है, ठीक है। ये लिटरली, लिटरली का मतलब शब्द सा टोटली हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट अलग होगा तो दोनों का कोई कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, ठीक है, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो गया। तो ये ए और सी कैंसिल हो गया। यूजुअली अक्सर, तो अक्सर से ज़्यादा बढ़िया है कि हम आंसर करें मार्केटली, ठीक है, मतलब बड़े पैमाने पे बहुत ज़्यादा अलग है, ऐसा बताने का मीनिंग है इसका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, the officer walked in front leaning on a stick and dash limping. अब लिम्पिंग क्या होता है, लिम्पिंग का मतलब होता है लड़खड़ा के चलना, ठीक है, तो मतलब इस तरीके से चले कि आपको पता ही नहीं चले, ठीक है, ऐसा हो सकता है। अब यहाँ जरा देखिए, ऑफिसर वॉक्ड इन फ्रंट, जो ऑफिसर थे सामने में टहल रहे थे, लीनिंग ऑन अ स्टिक, अब एक छड़ी लिए हुए थे, अब छड़ी लिए हुए हैं। अब जरा सोचिए, अगर ये लिम्पिंग का मतलब होता है लड़खड़ाना, ठीक है, या पैर में थोड़ा सा डैमेज होना जिसके कारण आप लड़खड़ा के चलते हैं। और लिटिल मतलब थोड़ा बहुत लंगड़ा के चल रहे थे। इम्परसेप्टिबली का मतलब है कि आप इस तरीके से लंगड़ा रहे हो कि वो दिखने में पता ही नहीं चल रहा हो। मार्जिनली मतलब थोड़ा बहुत, स्लाइटली का मतलब थोड़ा सा, तो ज़्यादा बेहतर आंसर है कि आंसर बनेगा हमारा स्लाइटली। अगर कोई डंडा लेके चल रहा है तो डंडा लेके तभी चलेगा जब उसके पैर में कुछ ना कुछ तकलीफ होगी, और तकलीफ होगी तो वो थोड़ा बहुत पता तो चलना ही चाहिए। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, स्लाइटली, ठीक है। इफ़ यू एक्सरसाइज, ये तो आप सब लोग जानते हैं, इसका डिस्कस करना ही बेकार है। The union allows the employee to bargain dash. देखिए जो यूनियन है, जैसे जो आप अमिताभ बच्चन की जो पुरानी मूवी वगैरह देखते हैं उसमें, या राजेश खन्ना का, उसमें आपको देखने को मिलता है कि ये लोग राजेश खन्ना जो थे या जो अमिताभ बच्चन थे, ये लोग लेबर यूनियन के लीडर बने रहते हैं, ठीक है। तो ये लोग किसको अलाउ करते हैं? ये लोग अलाउ करते हैं कि आप सब लोग मिलके उस यूनियन के जितने मेंबर हैं सब लोग मिलकर डिस्कस कीजिए कि क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। वेजेस, यहाँ पे वेजेस की बात की गई है तो वेजेस कितना बढ़ना चाहिए, कहाँ तक जाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए तो सब लोग मिलके, सब लोग मिलके मतलब क्या, कलेक्टिवली, न कि कंप्लीटली, होली फुली। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ये अगला क्वेश्चन देखिए हमारे CHSL में पूछा गया है, पुरुष वॉन्डर्ड, पुरुष वांडर्ड मतलब घूमता रहता था, कैसे? तो जो पुरुष है वो थ्रू लाइफ मतलब पूरी ज़िंदगी घूमता रहा, कैसे? विथ नो क्लियर आइडियाज, मतलब एक ही बात होगा, क्रेजीली होगा नहीं, मैडली होगा नहीं, एक्साइटेडली होगा नहीं। एक्साइटेड होकर आप पूरी ज़िंदगी नहीं घूम सकते, क्रेजी होकर आप पूरी ज़िंदगी नहीं घूम सकते, और पागल आप बचपन से पैदा होते नहीं कि पूरी ज़िंदगी आप पागल हो गए घूमेंगे, फिर कैसे घूमेंगे? एमलेसली, विदाउट एम, ठीक है। Next, he has not submitted his assignment, उसने अपना असाइनमेंट जमा नहीं किया, कब? तो ये देखिए इसको हम लोगों ने टेंस में भी पढ़ा था इस कॉन्सेप्ट को। देखिए हैज नॉट लगा हुआ सेंटेंस है नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट का, येट का यूज करते हैं सेंटेंस के लास्ट में, तो यदि आप टेंस पढ़े होंगे तो भी आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। आंसर बना उसका yet. I will pay dash, कैसा पे करेंगे भाई? I will pay dearly, I will pay dearly for his foolishness, ठीक है। Aryabhata was the first astronomer to state that the earth is round and it rotates on its axis, ठीक है। तो सिंपैथी का यहाँ पे यूज करेंगे नहीं अर्थ के रेफरेंस में, ऑटोमेटिकली का यूज करेंगे नहीं, एक्सीडेंटली मतलब अचानक गलती से बता दिए थे पहली बार कि धरती गोल है, ठीक है। तो ऐसा यूज हम लोग नहीं करते कि वो पहले ऐसे एस्ट्रोनॉमर थे, मतलब उन्होंने इस बात पे जोर देकर कहा कि अर्थ कैसी है, राउंड है और वो अपने एक्सिस पे घूमती है, तो ऐसा बताने वाले वो पहले एस्ट्रोनॉमर थे, एस्ट्रोनॉट थे, ठीक है, एम्फेटिकली। अगला, the lecturer did not see her again, lecturer जो था वो फिर से कभी उस लड़की को, महिला को नहीं देख सका। नेक्स्ट यहाँ देखिए, one must read the terms and condition, terms and condition कैसे देखना चाहिए आपको, केयरफुली। स्क्रूटिनी का मतलब होता है छानबीन करना, ठीक है। कमिटेडली कमिट करना मतलब वचन देना, प्रॉमिस करना, मरली का मतलब ओनली केवल, तो वो होगा नहीं। The passengers waited dash for the local train arrive, ठीक है, तो किस तरीके से, तो पेशेंसली, ठीक है, या पेशेंटफुली, ये होगा, हास्टिली होगा नहीं, जल्दबाजी में, कंसिडरेबली सोच विचार के गंभीरता के साथ, मीकली मतलब चुपचाप, ये भी नहीं, मतलब धैर्य रखते हैं भाई, जैसे हम लोग रेलवे प्लेटफॉर्म पे धैर्य रखते हैं यदि अपनी ट्रेन लेट होती है, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन इनको हम सब लोग बना सकते हैं। आइए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। I work very dash and am decisive and accurate in my judgement, मतलब I work किस तरीके से आप काम करते हैं, चिंतित होकर काम करते हैं, इलेबोरेट मतलब सजा धजा के काम करते हैं, प्रिसाइज माने संक्षिप्त में काम करते हैं, इफिशियंटली मतलब पूरी योग्यता के साथ काम करते हैं, आपकी जितनी क्षमता है पूरी क्षमता के साथ काम करते हैं, तो ये ज़्यादा बेहतर आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिसको हम सब लोग बना सकते हैं। अब आइए इनके बाद हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे, कुछ एक दो ऐसे क्वेश्चन भी बनाते हैं, नए फॉर्मेट के ये क्वेश्चन हैं। People in some rural areas don't get water to drink, मतलब कुछ रूरल एरियाज में, कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसा भी देखने को मिलता है कि वहाँ के लोगों को पीने का पानी नसीब नहीं होता, विशेष रूप से गर्मी के दिनों में, ठीक है। Besides many people in urban areas have water even for their pools. इसके अलावा, इसके अतिरिक्त या इससे अलग यहाँ पे बताया गया कि शहर में कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास नहाने के पूल होते हैं, स्विमिंग पूल्स वगैरह की यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे बिसाइड्स के जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, जबकि मतलब ये दोनों बातें साइमल्टेनियसली देखी जाती है, तो साइमल्टेनियस, साइमल्टेनियसली कोई भी घटना कहीं भी घट रही हो तो उसको बताने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, वाइल का यूज़ करते हैं। इसकी चर्चा हमने आपके साथ टेंस में की थी, ठीक है। तो अब इस तरीके के ढेर सारे क्वेश्चन हैं जिनको हम सब लोग बना सकते हैं। तो अब आइए हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं इन्वर्जन। अब इन्वर्जन क्या होता है ये हम लोग यहाँ पे सीखें। देखिए adverb इन्वर्जन, adverb का ही पार्ट है इन्वर्जन, adverb का ही कौन सा पार्ट है, इन्वर्जन है, ठीक है। तो ये जो इन्वर्जन है इसमें होता क्या है, सबसे पहले ये इन्वर्जन है क्या, ये अब, अब हम आपको थोड़ा बहुत यहाँ से समझाते चलिए। देखिए बचपन में सबसे पहले हम लोगों ने एक एग्जाम्पल पढ़ा था, एक सेंटेंस हम लोगों को सिखाया गया था यूज करना। बचपन में सबसे पहले हम लोगों को क्या सिखाया गया था भाई, तो बच्चे को यदि इंग्लिश सिखाना है तो सबसे पहले उसको स्मार्ट बनाने के लिए सिखाया जाता है, बेटा व्हाट इज योर नेम, याद आ रहा है, व्हाट इज योर नेम, ठीक है, व्हाट इज योर नेम, यही सब सबसे पहले बच्चों को सिखाया जाता है। आज भी भारत में ये सब होता है, ठीक है। ये परंपरा बदलने वाली नहीं है। कब तक, जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक भारत में ये सब चलता रहेगा। अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा था, ये देखिए यहाँ पे इज लगा हुआ है और सेंटेंस क्लास में क्या लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। ये भी इन्वर्जन है, क्या है, ये भी इन्वर्जन है। अब ये इन्वर्जन होता क्या है, देखिए इन्वर्जन क्या होता है कि कोई भी वर्ब हो, चाहे वो हेल्पिंग वर्ब हो या वो मेन वर्ब हो, हेल्पिंग वर्ब हो या मेन वर्ब हो, कहीं भी किसी भी परिस्थिति में सेंटेंस चाहे जैसा भी हो, कंडीशन चाहे जो भी हो, कुछ भी बताने के लिए कहीं भी यदि हम लोग हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब को सब्जेक्ट के पहले लिखते हैं, किसके पहले लिखते हैं, सब्जेक्ट के पहले लिखते हैं, तो इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। क्या कहते हैं, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इन्वर्जन कहते हैं। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इन्वर्जन बोलते हैं, ठीक है। यही हम लोगों को अब यहाँ पे पढ़ना है और इसकी कुछ झांकी हम लोग पहले से देख चुके हैं। कहाँ देख लिए झांकी भाई, लाल किले पर तो हम लोग थे नहीं कि झांके देख लें, तो फिर कैसे देख रहे हैं? अब आइए हम आपको बताते हैं। इस इन्वर्जन की कुछ ग्लिम्स, कुछ झांकी हम लोगों ने देखी थी कंजक्शन पढ़ते समय। कंजक्शन में क्या, तो याद कीजिए कंजक्शन में हमने आपको बताया था हार्डली, स्कैर्सली, नो सूनर और सेल्डम। इन तीनों के केस में यदि इन तीनों चारों में से कोई भी सेंटेंस के बिगिनिंग में होते हैं, किसी भी सेंटेंस या क्लॉज के बिगिनिंग में पाए जाएं, चाहे वो पहला सेंटेंस हो, चाहे वो एक ही सेंटेंस हो या दो सेंटेंस हो, दूसरे के बिगिनिंग में पाए जाएं, ठीक है। यदि ये किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग या स्टार्टिंग में होते थे तो याद कीजिए हमने आपको बताया था उस कंडीशन में हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज़ पहले करते हैं और हेल्पिंग वर्ब को रखते हैं सब्जेक्ट के पहले। ऐसा ही हमने आपको बताया था, याद कीजिए। तो आप इसको सीखने के लिए हम लोग चलिए थोड़ा सा चलते हैं स्लाइड की तरफ और यहाँ पे हम लोग थोड़ा बहुत सीखने का प्रयास करते हैं। देखिए हमने आपको इस बात को कहाँ बताया था, तो ये हार्डली, स्कैर्सली, स्कैर्सली याद कीजिए, ये रहा आपका नो सूनर, ये रहा आपका नो सूनर, और क्या तो और रहा ये आपका सेल्डम। ये बातें हमने आपको बताई थी कि इन चारों में से कोई भी आपको दिखाई दे तो इसके बाद हम लोग यहाँ यूज करते हैं हेल्पिंग वर्ब और फिर इसके बाद यूज करते हैं हम लोग यहाँ पे सब्जेक्ट। यही हमने आपको बताया था। अब जरा आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये जो हमने आपको बताया आपने यूज भी किया, इसमें हुआ क्या, तो इसमें ये था सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के पहले देखिए ये हेल्पिंग वर्ब आ गया। तो सब्जेक्ट के पहले चाहे हेल्पिंग वर्ब है या मेन वर्ब है, ये क्या है, इसी को तो हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। क्या कहते हैं इसी को हम लोग, क्या कहते हैं, तो हम लोग इसी को कहते हैं इन्वर्जन। क्या कहते हैं इसको, तो इसको हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। ठीक है, एक बोल्ड कलर का भी यूज कर ले हम लोग, इसको क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। मतलब सीधी बात समझिए, जैसे आपने इडियम्स एंड फ्रेजेस पढ़ा था, to put the cart before the horse, जैसे घोड़ा गाड़ी होता है, टांगा होता है, ठीक है, तो आप उसमें देखते हैं कि घोड़ा आगे होता है, गाड़ी पीछे होता है, ठीक है, और यदि गाड़ी को आगे कर दिया जाए, घोड़े को पीछे कर दिया जाए, मतलब घोड़ा ऐसे है और घोड़ा के आगे गाड़ी लगा दी जाए, रिवर्स कर दिया जाए, तो ये पूरा प्रोसेस क्या हो गया, उल्टा हो गया। ठीक है, कुछ ऐसा ही जब भी कभी ऐसा आपको देखने को मिलता है, मतलब सेंटेंस का बचपन से जो फॉर्मेट हम लोगों को बताया गया वो यही था, subject plus verb plus object. ठीक है, लेकिन अब वर्ब यदि सब्जेक्ट के पहले लिखा जाए तो इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। क्या कहते हैं इसको, इसी को कहते हैं इन्वर्जन। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब इन्वर्जन का एक एग्जाम्पल होना चाहिए, ऐसे बात समझ में आती नहीं। इन्वर्जन का कुछ एग्जाम्पल हम लोगों ने हार्डली स्कैर्सली के तौर पे देखा है। अब आइए यहाँ पे जरा दर्शन करें हम लोग। यहाँ देखिए नॉट, तो अब एक तो इंटरोगेटिव सेंटेंस में हम लोग इसका यूज करते हैं। इसके अलावा अब हम लोग कौन सा नया कॉन्सेप्ट सीखने जा रहे हैं, वो कौन सा नया कॉन्सेप्ट है जो अपने SSC exam में हम सबों को देखने को मिलता है। तो अब हम यहाँ पे आपको क्लियर कट बताते चले कि यदि कोई भी सेंटेंस, यदि कोई भी सेंटेंस किसी भी नेगेटिव वर्ड से शुरू होता है, आमतौर पे आप ऐसा समझिए, कोई भी सेंटेंस किसी भी नेगेटिव वर्ड से शुरू होता है, तो अब आपके मन में एक ख्याल आएगा, सर तो क्या hardly, scarcely, seldom, no sooner ये भी नेगेटिव वर्ड है? हाँ भाई, ये सब के सब नेगेटिव वर्ड है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी नेगेटिव वर्ड हो, ठीक है, कोई भी सेंटेंस, फिर से हम आपको बताते चले, कोई भी सेंटेंस यदि किसी भी नेगेटिव वर्ड से शुरू होता है, adverb ऑफ मैनर से शुरू होता है, adverb ऑफ प्लेस से शुरू होता है, ठीक है, adverb ऑफ प्लेस से शुरू होता है, ओनली बाय से शुरू होता है, या ओनली के बाद adverb ऑफ टाइम लगा हुआ हो, ओनली के बाद adverb ऑफ टाइम लगा हुआ हो, ये सब यदि किसी भी सेंटेंस या क्लॉज के बिगिनिंग में, शुरुआत में आपको दिखाई पड़े, तो उस कंडीशन में हम लोग वर्ब को रखते हैं सब्जेक्ट के पहले। वर्ब को कहाँ रखते हैं? सब्जेक्ट के पहले रखते हैं, ठीक है। कुछ कंडीशनल सेंटेंस भी हमने आपको पढ़ाया था टेंस में। कंडीशनल सेंटेंस टाइप 1 और टाइप 2 में जहां हमने आपको बताया था if I were a bird I would fly to you, वहां पर भी हम लोग इस इन्वर्जन का रूल यूज करते हैं, ठीक है। तो अब इसको हम लोग बनाते हैं थोड़ी देर बाद। सबसे पहले अब आइए यहाँ पे हम लोग उन सारे वर्ड्स को सीखने का प्रयास करें, जानने का प्रयास करें कि आखिर ये कौन-कौन से वर्ड हैं। तो ये देखिए आपके बचपन से जाने पहचाने word, seldom, hardly, scarcely, no sooner, जिसको हम लोग कंजक्शन में पढ़ लिए, ये रेयरली, बेयरली, ये सारे क्या है? नेगेटिव वर्ड। नो नॉट, ये सारे क्या है? नेगेटिव वर्ड। अब यहाँ ये नेवर क्या है भाई? नेगेटिव वर्ड। अब ये देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, सर इतने सारे वर्ड मैं कैसे याद करूंगा, हम लोग इसको कैसे याद करें, इसको सीखिए। नेवर नेगेटिव हो गया, ठीक है। ओनली के बाद देन, येस्टरडे, लास्ट मंथ, ये सब देखिए क्या है, ओनली when, ये सब के सब क्या है, तो ये सब के सब adverb ऑफ टाइम है। ये सब के सब क्या है, तो ये सब के सब है adverb ऑफ टाइम। ये देखिए ओनली इन दिस वे, केवल इस तरीके से, ये पूरा क्या हो गया, adverb ऑफ मैनर। क्या हो गया, adverb ऑफ मैनर। ये भी adverb ऑफ मैनर। तो ये सारे क्या हो गए, adverb ऑफ मैनर। तो हमने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया, यदि कोई भी सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस adverb ऑफ टाइम से शुरू हो, adverb ऑफ मैनर से शुरू हो, adverb ऑफ प्लेस से शुरू हो, तो इस कंडीशन में हम लोग यूज करते हैं इन्वर्जन। ये भी देखिए ऑन नो अकाउंट, किसी भी परिस्थिति में नहीं, ये भी आपको कंडीशन बता रहा है adverb ऑफ मैनर, ठीक है। कुछ और देखें, ये देखिए nowhere adverb of place, not until till, ये adverb of time, not negative word हो गया, बाय नो मीन्स किसी भी तरीके से नहीं, किसी भी परिस्थिति में नहीं, under no circumstances, at no टाइम। ये देखिए so plus adverb of manner, जैसे हम लोग यूज करते हैं सो गुड, सो बैड, ठीक है, इस तरीके का वर्ड। इतने अच्छे तरीके से, इतने बुरी तरीके से इंडिया ने पाकिस्तान को हराया, सो बैडली, ठीक है, ये सब क्या है, adverb ऑफ मैनर। तो सो के साथ adverb ऑफ मैनर आए तो हम लोग लगाते हैं इन्वर्जन। या कोई सेंटेंस अगर सो से शुरू होता है तो भी हम लोग लगाते हैं adverb ऑफ मैनर। ये देखिए ये सारे के सारे क्या है, adverb of place. Adverb of place को पहचानने के लिए हमने आपको पिछले क्लास में सिखाया था, आप क्वेश्चन क्रिएट कीजिए वेयर, आप क्वेश्चन क्रिएट कीजिए वेयर, वेयर का जो आपको आंसर देता है वो होता है adverb ऑफ प्लेस। जैसे तुम कहाँ रहते हो तो हम मान लीजिए कहते हैं कि मैं पहाड़ पे रहता हूँ। तुम कहाँ गए थे तो हम कहते हैं कि हम तुमसे मिलने के लिए या हम किसी से मिलने के लिए माउंट एवरेस्ट पे गए थे, ठीक है। आप कहाँ गए थे, मैं पार्क में गई थी, ठीक है। इस तरीके का आंसर। ये सब क्या है, तो पार्क, माउंट एवरेस्ट, पहाड़, छत के नीचे, खुले आसमान के नीचे, ठीक है। ये सब क्या है, सबका सब है adverb ऑफ प्लेस। ये सारे देखिए adverb of place. A few miles beyond the pasture temple, मतलब मंदिर से कुछ पीछे। Along the northern frontier wall, ये सब क्या है, सब के सब adverb ऑफ प्लेस। तो adverb of place, manner, time, ये सब के सब क्या दिखाएंगे, देखिए here, there, out, away, indoor, outdoor, off, ये सब क्या बता रहा है, दूरी बता रहा है, ठीक है। सब के सब adverb ऑफ प्लेस। तो सिंपली यदि आप adverb ऑफ प्लेस को पहचानना सीख जाएं, adverb ऑफ मैनर को पहचानना सीख जाएं, adverb ऑफ टाइम को पहचानना सीख जाएं, तो मैक्सिमम केसेस में उनके साथ और फिर सेल्डम या ये जो नेगेटिव वर्ड होते हैं इनके साथ, तो इस कंडीशन में हम लोग यूज करते हैं adverb ऑफ, सॉरी, इस कंडीशन में हम लोग यूज करते हैं इन्वर्जन का। किसका यूज करते हैं, इन्वर्जन का यूज करते हैं। अर्थात ऐसे सारे परिस्थितियों में उस सेंटेंस में हम लोग वर्ब को रखेंगे सब्जेक्ट के पहले। कहाँ रखेंगे, सब्जेक्ट के पहले रखेंगे। बात समझ में आ गई। चलिए तो आइए अब इसके पहले जो पहला क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था यही से हम लोग शुरुआत करते हैं। इसी फर्स्ट क्वेश्चन से हम लोग शुरुआत करते हैं, इन्वर्जन के क्वेश्चन को बनाना यहीं से शुरू करते हैं। यहाँ देखिए not a word Nidhi spoke. अब ये देखिए स्पोक क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, अर्थात इसका टेंस क्या हो गया, इसका टेंस हो गया past indefinite. Past indefinite है तो यहाँ पे देखिए ये निधि क्या है, ये निधि है हमारा सब्जेक्ट, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको ले जाना चाहिए यहाँ, तो स्पोक के जगह हम क्या यूज कर लेंगे, स्पोक के जगह हम यूज कर लेंगे स्पीक। क्या यूज कर लेंगे, स्पीक। और निधि के पहले क्या यूज कर लेंगे, डिड। बात बराबर हो गई, डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो डिड निधि स्पीक। आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए बना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब ये सब तो हम लोग सीख ही चुके हैं। अब हम लोग सिंपली चलते हैं क्वेश्चन में। यहाँ जाइए क्वेश्चन में देखिए, यहाँ देखिए ये हेड लगा हुआ है रोहित के बाद, सेंटेंस किससे शुरू हो रहा है, सेल्डम से, तो क्या करें, हेड को रोहित के पहले कर दें। आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ देखिए सेल्डम और एवर, इसकी चर्चा हमने आपके साथ कंजक्शन में करी थी, कंजक्शन में इसकी चर्चा हमने आपके साथ की थी। हमने वहां पे आपको बताया था कि ये देखिए सेल्डम के साथ दो तरीके से यूज होता है पेयर में, ठीक है, सेल्डम और नेवर, और फिर बताए थे सेल्डम इफ एवर, ठीक है। वहां पे हमने आपको एक्सप्लेन करते हुए बताया था कि क्वेश्चन दोनों तरफ से पूछा जा सकता है, इन दोनों में से किसी एक सेक्शन में एरर हो सकता है, इन दोनों में से किसी एक सेक्शन में एरर हो सकता है, ठीक है। लेकिन अपने SSC exam का जो ट्रेंड है वो उसमें आपको क्या देखने को मिलता है, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा ये एक पार्ट में, ये एक पार्ट में, इस पार्ट में एरर आपको देखने को नहीं मिलता है। आपको SSC exam में इस वाले पार्ट में एरर देखने को मिलता है, तो इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप क्या करेंगे, तो सेल्डम के साथ देखिएगा यदि इफ लगा हुआ है तो आप यहाँ पे एवर का यूज कर लीजिएगा। अब आपके एग्जाम में देखिएगा यहाँ पे आपको नेवर लिखा हुआ दिखाई पड़ता है, यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा नेवर, यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा एवर। तो एवर को कन्वर्ट कर लेंगे नेवर में, नेवर को यहाँ कन्वर्ट कर लेंगे एवर में। बस इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है। ये भी यदि सेंटेंस के बिगिनिंग में आपको दिखाई दे, ठीक है, सेल्डम और एवर हो या सेल्डम इफ एवर हो, ये भी यदि आपको किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में दिखाई दे, स्टार्टिंग में दिखाई दे, तो आप वहाँ पे इन्वर्जन को अप्लाई करेंगे, और यदि ये सेंटेंस के मिडिल में चला जाए तो वहाँ पे इन्वर्जन का रूल अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम लोग फिर से क्वेश्चन में स्लाइड की तरफ। अब यहाँ जाइए, ये देखिए फिर से सेल्डम और एवर यहाँ पे दिखाई दिया, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे करना क्या है, सेल्डम और लिखा हुआ है तो और के साथ क्या यूज करते हैं, नेवर का यूज करते हैं, ठीक है। अब देखिए ये चूंकि सेंटेंस के बिगिनिंग में आ गया तो यहाँ देखिए ये इन्वर्जन लागू हो गया, ये रहा इन्वर्जन आपका, ठीक है। यहाँ देखिए ये फिर से सेल्डम इफ एवर, तो यहाँ पे नेवर की जगह क्या यूज करेंगे, एवर का यूज करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे ये चूंकि सेंटेंस के बिगिनिंग में आ गया तो फिर देखिए यहाँ पे क्या लग गया, ये इन्वर्जन लग गया, ठीक है। नेक्स्ट अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ हम लोग। The very law was seldom और एवर, यहाँ देखिए सेल्डम और एवर कहाँ गया, तो ये आ गया सेंटेंस के मिडिल में, मिडिल में आ गया तो हमें इन्वर्जन से कोई मतलब नहीं है। The very law was, the very law was seldom और एवर पुट इन एग्जीक्यूशन, सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, हम आंसर क्या करेंगे, आंसर बनेगा हमारा नो एरर। रेयरली देखिए फिर से आ गया सेंटेंस के बिगिनिंग में, क्या करें, विल को यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे। फिर देखिए बाय नो मीन्स, किसी भी तरीके से नहीं। फिर नेगेटिव वर्ड आ गया सेंटेंस के बिगिनिंग में, ये देखिए शैल बी आर आइडिया, फिर से ये कहाँ गया सेंटेंस के बिगिनिंग में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कोई एरर नहीं होना चाहिए, लेकिन सेंटेंस को जरा पढ़ के देखें, यहाँ पे कुछ एरर लग रहा है, कुछ प्रिंटिंग एरर है। By no means shall be our idea dear nation drawn into yet another, इस सेंटेंस में यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रिंटिंग एरर हो गया। इस क्वेश्चन को आप सब लोग छोड़ दीजिए, इस क्वेश्चन को हम लोग स्किप करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग कुछ और क्वेश्चन देखें। ये देखिए सेंटेंस किससे शुरू हो रहा है, सो से, सो प्लस ये डेलिशियस, ओ यू एस लगा हुआ, ये क्या होगा, एडजेक्टिव हो गया, ठीक है। तो क्या करेंगे, was the food, the food was नहीं, इसको क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग वॉज को यहाँ प्लेस कर देंगे, ठीक। यहाँ पे देखिए Apoorva dislikes beggars and so, ये देखिए ये एक पार्ट हो गया, ये पहला सेंटेंस हो गया, ये दूसरा सेंटेंस है। तो दूसरा सेंटेंस में देखिए यहाँ पे डज लगा हुआ है, इस डज को क्या करेंगे, हर के पहले लिख देंगे, हमारा आंसर बनेगा सो, सो के बाद ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर बनेगा। आंसर क्या बनेगा, option number C, does her cousin, ठीक है। Next, if Romila does, if Romila does not want to be involved then, देन के बाद यहाँ इट बी की जगह हम क्या यूज करेंगे, बी इट, इस बी को यहाँ पे और इट को यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट एट नो टाइम, फिर देखिए ये adverb ऑफ टाइम आ गया, ठीक है, और नेगेटिव वर्ड से शुरू हो रहा है। दे ट्राइड, तो यहाँ यूज क्या करेंगे, did they try, did they try, did they try, ठीक है। नेक्स्ट आगे यहाँ देखिए ओनली येस्टरडे, फिर देखिए ये adverb ऑफ टाइम आ गया, adverb ऑफ टाइम आ गया, फिर क्या करें, लगा दो इन्वर्जन भाई, और क्या करना है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, did Priya decide, did Priya decide, ठीक है। नेक्स्ट अगला देखिए टू सच एन एक्सटेंट, ये क्या हो गया, adverb of manner, adverb of manner, तो क्या करते हैं, is Rohan, is Rohan. Next so rudely, फिर देखिए सो प्लस एडजेक्टिव adverb आ गया, ये फिर क्या बता रहा है adverb ऑफ मैनर, तो यहाँ क्या यूज करेंगे, did Sumit behave, did Sumit behave. फिर देखिए ये not till everyone had taken, not till had everyone taken, had को एवरीवन के पहले कर देंगे, हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला ये देखिए ओनली वंस, वंस ओनली, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको ओनली वाले केस में दिक्कत जाती है, ओनली वाले केस में दिक्कत जाती है कि यदि हम लोग adverb पढ़े थे, adverb में हमने आपको बताया था कि adverb का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, ठीक है, किस कंडीशन में कहाँ उसको रखा जाता है, उसका प्लेस कहाँ कहाँ होता है सेंटेंस में। अब उसके अलावा आपको एक adverb है ओनली जो आपको काफ़ी परेशान करता है, ये कभी सेंटेंस के बिगिनिंग में दिखाई पड़ता है, कभी एंडिंग में दिखाई पड़ता है, कभी मिडिल में दिखाई पड़ता है। इसका रूल क्या है भाई, इसका कहीं कोई रूल नहीं। इसका सिंपल सा एक ही बात है कि जिस वर्ड को आपको एम्फेसाइज करना है, जिस वर्ड को आपको हाईलाइट करना है, जिसको आपको, अ, जिस पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस डालना है, ठीक है, उस वर्ड के साथ हम लोग यूज़ करते हैं ओनली का। अब यहाँ जाइए ज़रा देखें तो वंस ओनली नहीं हम लोग यूज़ करेंगे, ओनली वंस, एक बार, केवल एक बार, ठीक है। यहाँ देखिए केवल एक बार, कितनी बार, केवल एक बार, तो ये फिर क्या हो गया, adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे क्या लग गया, इन्वर्जन हो गया, ठीक है, ओनली वंस, केवल एक बार, ठीक है। तो ये टाइम भी बताता है। अब यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, ओनली को कर देंगे वंस के पहले, तो ओनली वंस डिड वाला आप ऑप्शन ढूंढ लीजिए, only once did, only once did, ये option number A, option number A. Next यहाँ पे ये Rupam did not like cricket nor I did, इसमें क्या करें, ये देखिए नॉर क्या नेगेटिव वर्ड है, डिड आई, क्या करेंगे, did I. Next little Shreya, अब देखिए लिटिल श्रेया मतलब नेगेटिव श्रेया नहीं, लिटिल ऐसे सिचुएशन में कभी-कभी साइज बताता है, जैसे little child, little man, little girl, मतलब छोटी सी लड़की, ठीक है। तो ये बच्चे का साइज बता रहा है, छोटी सी श्रेया नाम की कोई लड़की है, गुड़िया है, बिटिया है। Little Shreya realised that she was being laughed at, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करें, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लिटिल, अब ये लिटिल क्या है, नेगेटिव वर्ड है भाई, ठीक है। तो लिटिल श्रेया रियलाइज्ड, ये क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, तो हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे लिटिल डिड श्रेया रियलाइज्ड, ठीक है, लिटिल डिड श्रेया रियलाइज्ड, हम लोग का आंसर बनेगा little did Shreya realise, answer होगा ऑप्शन नंबर बी, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ देखिए Meet does not drink nor I did, तो हो जाएगा nor did I. Next Ekta does not play cricket and, अब यहाँ पे और इसी तरीके से राजदीप भी नहीं खेलता, क्या करेंगे, सो लगा दीजिए, ठीक है, सो मतलब ऐसा। ये देखिए अंडर नो सर्कमस्टांसेस, ये आ गया इन्वर्जन, डिड आकांक्षा हो गया इन्वर्जन। ये देखिए the old woman continued living in hard life but, but never, देखिए अगला जो सेंटेंस है वो किससे शुरू हो रहा है, बट के बाद जो सेंटेंस शुरू हो रहा है वो शुरू हो रहा है नेवर से, तो नेवर के बाद हम लोग यहाँ यूज करेंगे never did she ask, never did she ask, ठीक है, नेवर डिड शी आस्क। तो यहीं तक हम लोगों का था कन्वर्जन, सॉरी इन्वर्जन, यहाँ तक हम लोगों का इन्वर्जन का स्टोरी था। तो आज के adverb के सेकंड पार्ट में हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन को सॉल्व किया और फिर उसके बाद एक बढ़िया सा इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा इन्वर्जन का। तो इन्वर्जन का कॉन्सेप्ट सीखना समझना काफ़ी आसान है, जैसा हमने आपको बताया उसको आप दो चार बार ध्यान से रिवाइज कर लीजिए। अब यदि इससे आपके टीयर वन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो कंफर्म है कि एक नंबर आपको पक्का, सॉरी दो नंबर आपको आना ही है, आपका वो एक क्वेश्चन शुद्ध होगा, सही होगा, उसमें आपसे कहीं कोई गलती नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए अब इसी आशा के साथ हम लोग अपने adverb के इस सेकंड पार्ट को यहीं पे विराम देते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, अगले क्लास में, अगले वीडियो सेशन में। अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं कुछ नए टॉपिक के साथ, ठीक है। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।